हेलो स्टूडेंट्स, तो स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल व्हाइट सर पर। तो हम लोग आज देखने के लिए जा रहे हैं धातु और अधातुओं के बीच में अंतर को। देखो, धातु और अधातु होता क्या है, सबसे पहले तो इसके बारे में बात कर ले। धातु और अधातु कुछ और नहीं है, ये हमारे आसपास जो बहुत सारे पदार्थ पाए जाते हैं ये धातु और अधातुओं से मिलकर के ही बने हैं और धातु और अधातु भी पदार्थ ही है, कुछ और नहीं है। सिर्फ पदार्थों का हमने वर्गीकरण कर दिया है। क्या कर दिया है? पदार्थ का वर्गीकरण कर दिया। जैसे मान लो एक पदार्थ है हमारे पास, एक पदार्थ है हमारे पास कॉपर यानी कि तांबा है। अब तांबा में क्या है कि एक विशेष प्रकार की चमक होती है, ठीक है। चमक होने के साथ साथ जो है ये विद्युत का सुचालक होता है, मतलब विद्युत धारा इससे प्रभावित हो जा, प्रवाहित हो जाता है। तब इसके इसी गुण के कारण इसको हमने क्या कह दिया, धातु, ठीक है। इसके उल्टा अगर देखेंगे तो जैसे हम बात कर ले आयोडीन के बारे में, ठीक है, या कार्बन के बारे में या सल्फर के बारे में, तो इसमें क्या होता है, विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होता है। कार्बन के कुछ, कार्बन से बने कुछ पदार्थ ऐसे होते हैं जिसमें विद्युत धारा प्रवाहित हो जाता है। आयोडीन के बारे में देख ले, सल्फर के बारे में देख ले, इसमें विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होती है, ना ही इसमें विशेष प्रकार की चमक होती है। हालांकि आयोडीन में होता है चमक, ये एक अपवाद है। अधिकतर अधातु जो होता है उसमें कोई चमक नहीं होता, इस कारण से इसको अधातु की श्रेणी में रख दिया है। तो इस कुछ इसी प्रकार के गुणों के कारण पदार्थ को धातु और अधातु में बांट दिया गया है। और इसी आधार पर हम देखने वाले हैं कि धातु और अधातु में क्या अंतर होता है। तो देख ले, देखो धातुओं में एक विशेष प्रकार की चमक होती है। जैसे मान लो सोना है, चांदी है, इस सब में देखेंगे सोना भी चमकीला होता है, चांदी भी चमकीला होता है। लेकिन वहीं पर देखेंगे अधातु में चमक नहीं होती है। हालांकि केवल एक अधातु है आयोडीन, और आयोडीन में चमक होती है, ठीक है। इसके अलावा ग्रेफाइट के अतिरिक्त किसी भी, अच्छा ग्रेफाइट में भी बहुत ज्यादा चमक नहीं होता है, लेकिन थोड़ा चमक होता है। अब इतना चमक तो नहीं होता है कि सोना और चांदी इतना ग्रेफाइट चमकने लगे। ग्रेफाइट बोले तो जो पेंसिलों में होता है, जो बैटरी के सेल में होता है, जो काला वाला, उसी को हम लोग ग्रेफाइट बोलते हैं, ठीक है। तो धातुओं में चमक होती है, अधातुओं में चमक नहीं होती है। धातुओं के गलनांक और क्वथनांक अधिक होते हैं। मतलब यदि हम धातु को गलाना चाहे या उबालना चाहे, अगर मान लो क्या है, लोहा है हमारे पास, लोहा एक प्रकार का धातु है, लोहा को यदि गलाना चाह रहे हैं तो ये पंद्रह डिग्री सेल्सियस के आसपास में जाके लोहा गलेगा, ये तो बहुत ज्यादा हो गया। और क्वथनांक अगर मान लो इसको उबालना चाहे तो भी पंद्रह डिग्री प्लस ही होगा इसका। तो लोहा का द्रव गलनांक और क्वथनांक बहुत हाई है क्योंकि यह धातु, ठीक है।
जबकि अधातुओं का जो गलनांक और क्वथनांक होता है वो धातुओं से तो कम ही होता है, धातुओं इतना नहीं होता है। अब देखेंगे कमरे के ताप पर जो नॉर्मल टेम्परेचर, जिस ताप पर हम लोग रहते हैं उस ताप पर सभी धातुएँ ठोस पाई जाती है, केवल मरकरी एक ऐसा धातु है जो द्रव होता है। इस बात को समझो, यानी कि कमरे के ताप पर जिस टेम्परेचर पर हम रहते हैं उस ताप पर अधिकतर धातुएँ ठोस होती है, जबकि कमरे के ताप पर सभी अधातु ठोस या गैस होती है, या ठोस भी हो सकती है और गैस भी हो सकती है, ठीक है। सिर्फ ब्रोमीन एक ऐसा अधातु है जो द्रव है, मतलब कमरे के ताप पर सभी धातु क्या होती है, ठोस होती है, ठीक है। जबकि अधातु के बारे में देखेंगे तो वो गैस भी हो सकती है और ठोस भी हो सकती है। अब देखो धातुएँ उष्मा और विद्युत का सुचालक होता है। कहने का मतलब क्या है कि एक लोहे का छड़ ले लो, उसको आग में डालो तो धीरे धीरे गर्मी हमारे हाथों तक पहुंच जाएगी। ये धातुएँ जो है उष्मा का क्या होता है, सुचालक होता है। इसी तरह से लोहे की छड़ या तांबे की छड़ को लेकर, छड़ी को लेकर के यदि विद्युत में हम सटाएंगे तो झटका हमको भी लगेगा और बड़ा जोर का लगेगा। तो ये विद्युत का भी सुचालक है, चूंकि लोहा और तांबा एल्यूमिनियम ये सारे विद्युत के सुचालक है, इसलिए इसमें करंट आएगा। तो धातुएं उष्मा और विद्युत के कुछ सुचालक होते हैं, जबकि अधातु क्या होता है, उष्मा और विद्युत का कुचालक होता है, मतलब अधातुओं से होकर उष्मा और विद्युत पास नहीं कर पाता है। केवल देखो ग्रेफाइट एक ऐसा अधातु है, ग्रेफाइट में कार्बन होता है इसलिए अधातु है। ग्रेफाइट एक ऐसा अधातु है जिसमें विद्युत चालकता पाई जाती है। अब मान लो पेंसिल है, पेंसिल में जो काला वाला पदार्थ होता है उसको अगर हम विद्युत धारा में सटाएंगे, जो हमारे घरों में बोर्ड लगा होता है उसमें अगर सटाकर दूसरे छोर को छूने की कोशिश की है तो बहुत बड़ा तेज झटका लगने वाला है, ठीक है। तो ग्रेफाइट विद्युत का सुचालक होता है। ये कुछ अंतर थे धातुओं और अधातुओं के बीच। मिलेंगे हम अगले वीडियो में।